Welcome to theprayagrajinstitute. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्नों के बारे में। तो हमारे सामने जो पहला फैक्ट है ये ये है कि 13 अप्रैल 2023 को उत्तर प्रदेश के किस पूर्व अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी को हॉकी इंडिया चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? ये है आरपी सिंह। भारतीय टीम की वह हॉकी खिलाड़ी जिनके नाम पर हाल ही में रायबरेली में स्थित हॉकी स्टेडियम का नाम रानी गर्ल्स हॉकी टर्फ रखा गया, ये है रानी रामपाल। अगला फैक्ट ये है कि हाल ही में राज्य सरकार ने शिक्षकों की नियुक्ति के लिए किस आयोजन के गठन की घोषणा की है या किस आयोग के गठन की घोषणा की है? यह है राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में सेरीकल्चर, सेरीकल्चर है रेशम के उत्पादन से, सेरीकल्चर मेले का आयोजन किया गया? तो ये है गोरखपुर। 31 मार्च 2023 को घोषित नई विदेशी व्यापार नीति 2023 में उत्तर प्रदेश के किन शहरों को उत्कृष्ट निर्यात केंद्र बनाने की घोषणा की गई है? यह है वाराणसी, मुरादाबाद और मिर्जापुर। इसको याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। तो वाराणसी, मुरादाबाद और मिर्जापुर को उत्कृष्ट निर्यात केंद्र बनाने की घोषणा की गई है। 1988 बैच का वह आईएएस अधिकारी जिन्हें 31 मार्च 2023 को उत्तर प्रदेश का कार्यवाहक डीजीपी नियुक्त किया गया, ये है आर के विश्वकर्मा, ये आईएएस आईपीएस अधिकारी। ठीक है। मार्च 2023 में केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में मेगा टेक्सटाइल पार्क के निर्माण को मंजूरी प्रदान की है? तो ये है लखनऊ। उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में किसे जी ट्वेंटी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जी ट्वेंटी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? यह है स्क्वाड्रन लीडर तुलिका रानी। तो तुलिका रानी को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा हाल ही में जी ट्वेंटी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। अगला फैक्ट यह है कि प्रदेश का पहला निजी औद्योगिक पार्क, ठीक है, तो प्राइवेट इंडस्ट्रियल पार्क कहां पर बनाने का निर्णय लिया गया है? तो यह है भांकरी। भांकरी जो है वो अलीगढ़ जिले में है। 17 से 26 मार्च 2023 के बीच उत्तर प्रदेश में कहां पर जी ट्वेंटी थीम पर आधारित जी ट्वेंटी थीम पर आधारित पुस्तक मेला का आयोजन किया गया? तो ये है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। उत्तर प्रदेश के किस शहर में तमिलनाडु की कंपनी टैमो हाउस राज्य के पहले अरोमा पार्क, अरोमा पार्क, ठीक है, तो अरोमा पार्क संबंधित है इत्र से, तो यह निर्माण करेगी कन्नौज में। हाल ही में उत्तर प्रदेश में कहां पर दो दिवसीय बाजरा महोत्सव आयोजित किया जाएगा? तो यह है आगरा।
बर्जर ग्रुप की एशिया की सबसे बड़ी पेंट फैक्ट्री का लोकार्पण मार्च 2023 में कहां पे किया गया? ये है हरदोई, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में किस तरह के वाहन पर सीधे सब्सिडी देने का निर्णय लिया है? ठीक है, तो ये है इलेक्ट्रिक वाहन। उत्तर प्रदेश के किस जिले में चौथे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया? तो ये है आजमगढ़। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे 2022 समारोह मनाया गया था? यह है वाराणसी में। नेक्स्ट, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में एम्स के तर्ज पर अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान खोलने का निर्णय लिया गया है? तो यह है वाराणसी में। प्रदेश का वह जिला जहां पहली सेमीकंडक्टर इकाई लगाने का निर्णय लिया गया है तो यह है गौतम बुद्ध नगर, नोएडा सेक्टर 28 में। ठीक है, इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस ICIS के तहत प्रकरण निस्तारण प्रविष्टि मामले में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो ये देश में पहला स्थान है। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में प्रदेश की पहली क्षेत्रीय फिल्म सिटी निर्माण की घोषणा की गई है तो है गोरखपुर। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के किस संस्थान के शोधकर्ताओं द्वारा जम्मू कश्मीर में नील हरित शैवाल ब्लू ब्लू ग्रीन एल्गी, इनको जो है शॉर्ट फॉर्म में BGA भी बोलते हैं, के पहले जीन्स की खोज की गई, तो ये है B H U, B H U Banaras Hindu university. हाल ही में संपन्न विश्व आर्थिक मंच 2023 की बैठक में उत्तर प्रदेश प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया था। उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक किस जिले में बनाया गया है? तो ये बनाया जाएगा चित्रकूट में। उत्तर प्रदेश में 10 से 12 फरवरी 2023 के बीच आयोजित उत्तर प्रदेश ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 की थीम क्या है? तो थीम थी उत्तर प्रदेश नए भारत का विकास इंजन। 17 से 18 मार्च 2023 को उत्तर प्रदेश के किस शहर में SCO पर्यटन मंत्रियों का बैठक का आयोजन किया गया? तो वाराणसी में। मार्च 2023 में उत्तर प्रदेश सरकार ने नोएडा स्थित किस सड़क का नाम परिवर्तित कर प्रसिद्ध पत्रकार रामनाथ गोयनका के नाम पर रखा है? तो ये है अमलतास मार्ग। भारत में सबसे अधिक ऑनलाइन गेम खेलने वाले राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान जो है वो है प्रथम। 18 से 28 जनवरी 2023 के बीच उत्तर प्रदेश में कहां पर सांसद खेल महाकुंभ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 का आयोजन बस्ती में किया जाएगा। 24 जनवरी 2023 से 31 जनवरी 2023 तक मनाए गए उत्तर प्रदेश दिवस समारोह 2023 की थीम थी इन्वेस्ट एंड एम्प्लॉयमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और 24 जनवरी को जो है वो उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस मनाया जाता है।
21 जनवरी 2023 को उत्तर प्रदेश के किन चार शहरों में जी ट्वेंटी वॉकेथॉन दौड़ का आयोजन किया गया था? तो लखनऊ, आगरा, नोएडा और वाराणसी। लखनऊ, आगरा, नोएडा और वाराणसी। 27 दिसंबर 2022 को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने उत्तर प्रदेश सरकार की सिफारिशों के बाद इन दो स्थानों के नाम को बदलने की अनुमति दे दी है। तो यह है गोरखपुर जिले में नगर पालिका परिषद मुंडेरा बाजार का नाम बदलकर चौरी चौरा और देवरिया जिले के तेलिया अफगान गांव का नाम बदलकर तेलिया शुक्ला कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने प्रवेश के निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण देने के लिए हाई कोर्ट के किस पूर्व न्यायाधीश की अध्यक्षता में 28 दिसंबर 2022 को एक पांच सदस्यीय आयोग का गठन किया है? यह है न्यायमूर्ति राम अवतार सिंह। उत्तर प्रदेश के लिए किस जिले में जल कल विभाग द्वारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल कल विभाग द्वारा सोलर ट्री लगाए जा रहे हैं? ये है वाराणसी। इस परियोजना के लिए हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने ओस्टिन यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है, smart city of knowledge. Uttar Pradesh के मिर्जापुर जिले की वह महिला जो भारत की पहली मुस्लिम महिला फाइटर पायलट बनी है, ये है सानिया मिर्जा। 27 से 30 नवंबर 2022 के बीच इकतालीसवें रामायण मेले का आयोजन अयोध्या में किया गया। प्रदेश में फरवरी 2023 को प्रस्तावित ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए दिसंबर 2022 में 16 देशों में प्रदेश के प्रमुख मंत्रियों द्वारा किए गए रोड शो के बाद कितने करोड़ का निवेश प्राप्त हुआ है? तो ये है सात लाख बारह हजार दो सौ अट्ठासी करोड़ रुपए। सात लाख बारह हजार दो सौ अट्ठासी करोड़ रुपए। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले के दो साहित्यकार जिन्हें हिंदी और उर्दू भाषा के लिए वर्ष 2022 के साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो ये हैं बद्री नारायण, जिनको हिंदी में हिंदी की कविता तुमड़ी के शब्द के लिए और अनीस अशफाक को उर्दू उपन्यास एवाब सरब के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दिसंबर 2022 में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस आईआईटी के चुनाव का चुनाव उत्तर प्रदेश को स्टार्टअप हब बनाने के लिए किया है? तो यह है आईआईटी कानपुर। उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित नैमिषारण्य क्षेत्र के समग्र विकास हेतु राज्य सरकार ने हाल ही में नैमिषारण्य धाम तीर्थ विकास परिषद की गठन की घोषणा की है? यह है सीतापुर और हरदोई। दोनों जिलों का नाम याद रखिएगा, सीतापुर और हरदोई। नवंबर 2022 में किसे उत्तर प्रदेश वेट लिफ्टिंग संघ की महिला पहली पहली महिला अध्यक्ष चुना गया है? यह है सबीना यादव, जो कि नोएडा से हैं। लंपी वायरस जो कि अभी कैटल्स में फैला हुआ था, ठीक, गायों में। तो एक दशमलव पाँच आठ करोड़ टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य बन गया उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के वे तीन जिले जहां पुलिस कमिश्नर प्रणाली को नवंबर 2022 में लागू किया गया, ये है प्रयागराज, आगरा और गाजियाबाद। इसको जो है गैप से याद रखिएगा, G for Ghaziabad, A for Agra और पी फॉर प्रयाग, प्रयागराज। उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत हस्तशिल्प महोत्सव 2022 का भारत हस्तशिल्प महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया? तो ये शहर है लखनऊ। उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत हस्तशिल्प महोत्सव, ये रिपीटेड हो गया, ठीक है। 22 से 25 नवंबर 2022 के बीच उत्तर प्रदेश के किस शहर में यूनेस्को इंडिया अफ्रीका हैकथॉन आयोजित किया गया? यह है ग्रेटर नोएडा में। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां पर फीफा वर्ल्ड कप 2022 के लिए ट्रॉफी व बॉक्स का निर्माण किया गया, ये है आगरा। ये इसको वेरी इंपॉर्टेंट में रखे, ठीक है। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने नेशनल हेल्थ मिशन के तहत शहरी क्षेत्र में किस कार्यक्रम के संचालन की अनुमति दी है? तो ये है राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम। हाल ही में किसे उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया? तो ये है रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि चित्रकूट जिले में है और देश का यह तिरपनवा होगा, ठीक है, टाइगर रिजर्व। 4 से 6 नवंबर 2022 के बीच पहले कौशल लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पे किया गया? यह है लखनऊ। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने आईटी सेक्टर में कितने हजार करोड़ के निवेश के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? ये है 7000 करोड़। उत्तर प्रदेश में कहाँ पर देश का पहला double decker highway double decker highway बनाने का निर्णय लिया गया है? तो नोएडा में। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश के किसे किस पहले पर्यटन स्थल को वर्ष दो हज़ार इकतालीस, दो हज़ार इकतालीस, ये ईयर याद रखिए, 2041 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन पर्यटन स्थल बनाने की घोषणा की है? तो मथुरा वृंदावन को। Food safety and standard authority of India F S S A I द्वारा नवंबर 2022 में उत्तर प्रदेश के किस पहले रेलवे स्टेशन को eat right station eat right station का प्रमाण पत्र प्रदान किया गया? यह है Prayagraj junction. Khelo India university games के तृतीय संस्करण का आयोजन अप्रैल 2023 में उत्तर प्रदेश के किस शहर में प्रस्तावित है? तो यह प्रस्तावित है लखनऊ में। उत्तर प्रदेश के किस संस्थान द्वारा खून की आवश्यकता को पूरा करने के लिए हाल ही में रक्त खोज ऐप रक्त खोज ऐप तैयार किया गया है? तो यह है एम एन I T Prayagraj. हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में हजारों वर्ष पुराने प्राग ऐतिहासिक शैल चित्र के अवशेष मिले हैं? चित्रकूट के औरी पहाड़ी में, ठीक है। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस वन्यजीव अभयारण्य में घड़ियाल कंजर्वेशन व रिसर्च सेंटर स्थापित करने का निर्णय लिया है? यह है कतरनिया घाट वन्यजीव अभयारण्य। तो कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में घड़ियाल कंजर्वेशन रिसर्च सेंटर स्थापित किया जाएगा।
उत्तर प्रदेश के गोरखपुर का वह पर्वतारोही जिन्होंने हाल ही में मनाली स्थित माउंट फ्रेंडशिप की चोटी साइकिल से, ध्यान दीजिए, साइकिल से फतह करने वाली पर्वतारोही बनी है, ये हैं उमा सिंह। उमा सिंह। गुरु नानक की पांच सौ तिरपनवीं जयंती के अवसर पर 8 नवंबर 2022 को विश्व के पहले साहिबजादा पार्क, साहिबजादा पार्क का शिलान्यास उत्तर प्रदेश के किस शहर में किया गया? तो यह है लखनऊ में। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ग्रेटर नोएडा के किस नाम से उत्तर भारत के पहले hyper scale data centre, important question है, हाइपर स्केल डेटा सेंटर का उद्घाटन किया? तो ये है योट्टा डी वन। नेक्स्ट, हाल ही में उत्तर प्रदेश में स्थित किस संस्थान द्वारा फसलों की बीमारियों से बचाने के लिए biodegradable nano particle, biodegradable nano particle विकसित किया है? ये है बीएचयू वाराणसी। हाल ही में किस देश के दूतावास द्वारा उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में मासिक धर्म, मासिक धर्म स्वास्थ्य के लिए प्रोजेक्ट सारस, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट सारस शुरू किया है? तो ये है इजराइल। इंडोनेशिया के जकार्ता में नवंबर 2022 को आयोजित गुणवत्ता नियंत्रण परिधि पर सैंतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में भारत के किस एनटीपीसी को क्यूसी टीम को स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया? तो ये है ऊंचाहार उत्तर प्रदेश का एनटी। उत्तर प्रदेश के किस जिले में हाल ही में राष्ट्रीय महिला तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया? तो ये है मथुरा। नेक्स्ट, दिसंबर 2022 में पीएम श्री विद्यालय योजना, पीएम श्री विद्यालय योजना के तहत उत्तर प्रदेश के कुल कितने स्कूलों को चुना गया है? तो 1780 और पूरे देश भर में 4500 स्कूलों को चुना गया है, जिसमें से केवल यूपी में कितने स्कूल हैं? 1780। हाल ही में स्ट्रक्चर ऑडिट नीति, स्ट्रक्चर ऑडिट नीति जारी करने वाला पहला राज्य बन गया है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने 5 दिसंबर 2022 को कुल कितने करोड़ रुपए का अनुपूरक कॉम्प्लीमेंट्री बजट की बात की जा रही है, सप्लीमेंट्री बजट की बात की जा रही है, ये है तैंतीस हजार सात सौ सत्तर करोड़ रुपए। नवंबर 2022 में उत्तर प्रदेश स्थित किस संस्थान द्वारा देश की पहली ड्राइवर रहित स्वचालित कार का सफल परीक्षण किया गया? यह है एमएनआईटी प्रयागराज के द्वारा। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री के मिशन अमृत सरोवर, अमृत सरोवर के तहत आठ हजार चार सौ बासठ अमृत सरोवर मतलब झीलों के निर्माण के मामले में कौन सा राज्य देश का पहला राज्य बनकर उभरा है? तो ये है उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में 6 सितंबर 2022 को हुए कैबिनेट के बैठक में चार नई नगर पंचायतों के गठन की घोषणा करने के बाद 17 सितंबर को छह और नई नगर नगर, नगर पंचायतों के गठन के बाद पूर्वी प्रदेश अब नगर निकायों की कुल संख्या हो गई है सात सौ बासठ। ये नंबर पूछा जा सकता है, इसको याद रखिए। फ्री राशन योजना के बाद उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने अगस्त 2022 में किस अन्य योजना को बंद करने की घोषणा की है? तो व्यक्तिगत शादी अनुदान योजना।
एक सौ बानवे करोड़ रुपए से अधिक राशि वाली वह योजना जो जिसे 6 सितंबर 2022 को कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री योगी ने मंजूरी प्रदान की, तो ये है कीट एवं रोग नियंत्रण योजना। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में प्रदेश में कहां पर सिंगापुर की तर्ज पर देश का पहला, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देश का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क खोलने की घोषणा की है, तो यह है लखनऊ में। अमेरिका की तर्ज पर देश की पहली एजुकेशनल टाउनशिप, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो अमेरिका की तर्ज पर देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप कहां पर बनाने की घोषणा की गई है, तो यह है उत्तर प्रदेश में। हाल ही में संपन्न पहले Uttar Pradesh central zone taekwondo championship में किस शहर ने सर्वाधिक 20 स्वर्ण पदक जीतने के साथ ओवरऑल चैंपियनशिप ट्रॉफी जीती है? ये है लखनऊ शहर। ठीक है, अगर इस वीडियो की आपको पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए आप जो है the Prayagraj institute का जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन करें। तो इंपॉर्टेंट स्टडी मटेरियल, पीडीएफ और टेस्ट के जो पेपर है उनको लेने के लिए आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उनको वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।